पचास सेंचुरी से बंद कर दी सबकी बोली। भाई भगवान के रिकॉर्ड को क्रॉस कर दिए विराट कोहली।
भाई विराट कोहली वो रिकॉर्ड क्रॉस कर गए, लेकिन ये जो अपने रिकॉर्ड और जितनी इनकी बाउंड्रीज हैं ये लांग क्यों रहे Pakistani?
हाँ। यार
And I am not talking about LOC, ये ये अपनी बाउंड्रीज से आगे क्यों जा रहे हैं?
यार ये पता नहीं क्या है इनको जलन, वो ना ज, जलन, ईर्ष्या और और है ना क्या, और क्या कहते हैं बट इनका सिनोनिम जेलस, जेलसी हो रही है भैया यहाँ पे पाकिस्तान वालों को, क्योंकि वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे।
अच्छा जी, जेलसी,
वो लोग किंग बाबर किंग बाबर करते रह गए, लेकिन यहाँ पे हमारे जो किंग, असली किंग है, सच्चा बादशाह, नहीं सब तो ऊंचा हो सच्चा बादशाह वो अलग है <laughs> लेकिन भाई असली किंग तो विराट कोहली है, क्योंकि उन्होंने भाई एक तो जिस तरीके से वो पचासवीं सेंचुरी बनाई और उस जगह पे बनाई वानखेड़े में, मुंबई के अंदर, जहां पे जो Sachin Tendulkar का होम ग्राउंड है, और उन्हीं के सामने जाके उनको भाई पूरा बाउ डाउन कर दिया, उनकी बीवी बैठी थी, उनको फ्लाइंग किस कर दी, मतलब क्या बढ़िया मूवमेंट था।
वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो अलग है। और उन्हीं के सामने बाउ डाउन किया।
झिला ही नहीं पाकिस्तान वालों से।
भाई पाकिस्तान वाले मुझे समझ में नहीं आ रहा, बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं, बहुत तारीफें करते हैं।
हाँ
शोएब भाई हमारे साथ हमारे शो पे रहते हैं अक्सर जी न्यूज पे, वहां पर इतनी तारीफें उन्होंने करी, लेकिन कुछ ऐसे पाकिस्तानी हैं जो ना पता नहीं शायद वो जैसे अब्दुल रजाक हैं कि जैसे शोएब भाई ने कहा था ना कि भाई इनको जबरदस्ती की फेम चाहिए तो अभी ये उड़ते फिर रहे हैं, वैसे ही कुछ और लोग भी हैं जो वहां पर भाई विराट कोहली के ऊपर भी सवाल उठा रहे हैं।
हाँ। जी, फालतू का फेम। हम्म
और तो और टीम इंडिया जो बढ़िया कर रही है, टीम इंडिया जो फाइनल में पहुंच गई है, उसके ऊपर भी भाई इतने सवाल उठा रहे हैं कि भाई ये ना हर तरफ से चीटिंग कर रहे हैं, हर तरह की चीटिंग में हर आरोप लगा दिया भाई।
अच्छा। अच्छा जी,
एक तो पहले सेमीफाइनल से पहले एक तो इंग्लैंड से वो शुरू हुई थी, बाद में पाकिस्तान वालों ने बड़ी रीट्वीट करी बहुत ज्यादा, मतलब उन्होंने ट्रेंड कर दिया हाँ भी सही कह रहे हैं, जो हफीज ने शुरू में भी कहा था टूर्नामेंट के कि पिच के साथ कुछ तो गड़बड़ की जा रही है, पिच के साथ छेड़छाड़ की जा रही है।
हाँ हाँ, अबे यार,
उसके बाद बोला जी बॉल जो है वो वो अलग करके दे रहे हैं, बॉल चेंज करके दे रहे हैं, तभी इंडिया के बॉलर्स जो है वो बढ़िया कर रहे हैं इतना, खासतौर पे पेस बॉलर्स।
हाँ जी जी, ली बताओ यार।
फिर स्पिनर्स आके विकेट ले गए। अब बताओ क्या कर लोगे, अब कौन सी पेस आपकी वो है कि पेसर्स को मदद मिली है?
हाँ, और यहाँ पे जो कल जो सेमीफाइनल का भी मैच था उसमें भी पिच जो थी वो पिच नंबर सात जो सेंटर पिच होनी थी वो बदल के पिच नंबर छह कर दी। तो एक डेली मेल और करके ऐसे ऐसे छोटे मोटे वो क्या से होते हैं टटपुंजिए चैनल जो है, टैबलॉइड्स जो है, वो उन्होंने भाई डाला कि भाई ये जान के बीसीसीआई करवा रही है, इन्होंने अपने पीछे बदल दी।
वो टैबलॉइड्स, वो उनकी जलन है।
और ये पाकिस्तान वाले इस चीज को भी उछाल रहे ज्यादा कि भाई ये ये तो इंडिया वाले जान,
हाँ, बहुत सारे लोग ऐसे रीट्वीट कर रहे थे कि भाई देखा हफीज भाई तो पहले से कह रहे थे, ये आप कोई सुन नहीं रहा था, अब देखो उन्होंने भी बोल दिया।
हाँ हाँ, और और वो कह रहे कि भाई स्पिन फ्रेंडली पिच होने वाली है, यहाँ पे स्पिनरों को मदद मिलेगी, इसलिए इंडिया ने कराया भाई।
एक विकेट मिला भाई स्पिनर को ले दे के।
न्यूजीलैंड और इंडिया के मिला के <laughs> कुल मिला के एक विकेट स्पिनरों को मिला, बाकी सात विकेट शमी निकाल के गए भाई वहां पे।
हाँ हाँ हाँ
मतलब शमी भाई मतलब क्या प्रॉब्लम।
भाई, लेकिन ये अब क्या चीज है, मतलब विराट भाई के पचास हुए हैं, इसके ऊपर तो सेलिब्रेशन होना चाहिए, सारे लोग को बोलना चाहिए।
हाँ
पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं वो भी बड़े विराट कोहली को इन जनरल बड़ा पसंद करते हैं, लेकिन ये जो बीच में कुछ लोग आते हैं ना सबका नाम खराब करने के लिए, कि उनमें से एक और आए हैं जो एक और एलिगेशन लगा रहे हैं टीम इंडिया के ऊपर कि भाई ये चीटिंग करके ऐसे कर पा रहे हैं।
फैन है बिल्कुल। हाँ कौन जी? हाँ अच्छा जी,
इनका नाम है, ये भी फॉर्मर क्रिकेटर रह चुके हैं, सिकंदर बख्त, भक्त नहीं बख्त, ब ब ब खत।
भक्त। अच्छा भक्त। अच्छा मुझे लगा ये भी भक्त है।
अरे भक्त नहीं है ये ये भाई बहुत ऐसे जाके ऐसे वीडियो में बोलते हैं, शरारत करना चाहूंगा, शरारत करना चाहूंगा, आपको मैं बताता हूं कौन भाई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी फेंक दी एक और आगे आके।
ओह। शरा है? ओ, शरारती। अच्छा जी।
इन्होंने बोला कि विराट ये रोहित शर्मा को जब भी टॉस के लिए कॉइन देते हैं तो वहां ना आगे एक स्पॉन्सर का वो लगा रखा होता है लोगो, कहते हैं कि काले रंग का, तो कहते हैं कि ये ना जान के इतने ऊंचे टॉस उछालता है, वो दूर जाके गिरता है, वहां तक दूसरा कैप्टन जो होता है वो जहमत भी नहीं करता कि वहां तक जाके देखे सच में हेड आया टेल आया है, जो वहां से रेफरी बोल देता है बस वही हो जाता है।
हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल काले रंग का। जी। हाँ। सिक्का। हाँ। हाँ।
तो मतलब कहने का ये है कि भाई ये रोहित शर्मा जान के ऐसे कैमरा की रीच से दूर कॉइन टॉस कर देते हैं ताकि ताकि कैमरे को ना दिखे और जो रेफरी और अंपायर जो वहां पे होते हैं और जो बाकी लोग होते हैं उनमें से एक आधे बंदे को दिखे और उसे तो वो इंडिया वाले खरीद ही लेंगे क्योंकि बीसीसीआई रिचेस्ट बोर्ड है।
ताकि कैमरे को भी ना दिखे। अच्छा वो मिला हुआ है।
और फिर और फिर वो आके जो इंडिया के फेवर में जो कंडीशन होती है टॉस की वो आके बता देता है।
अच्छा तो हम मतलब ये हम गली cricket की तरह सारे बंदे चले जाए हैं कि वो पूरा सिक्का उछला, भीड़ इकट्ठी हो गई, भाई हेड हेड हेड, और अगर वो हेड है नहीं थ्री टाइम बेटर है भाई <laughs> ये मैं नहीं करूंगा, थ्री टाइम बेटर है ये तो ये ऐ- ऐसे करें।
अरे टेल टेल टेल
अब आप ये चाहते मतलब यार आईसीसी
मतलब कि इन, इनका कहने का ये मतलब है कि इंडिया अगर बढ़िया कर रही है या विराट कोहली बढ़िया कर रहे हैं, कोई भी इंडिया का प्लेयर बढ़िया कर रहा है, वो इस वजह से कि टॉस इनके फेवर में जा रहा है और टॉस में चीटिंग हो रही है।
हाँ। अच्छा जी।
ये फिर कहते हैं हम शरारत कर रहे हैं।
बताओ भाई भाई तुम
अब पता नहीं शरारत है, मजे ले रहे हैं, भाई ये मजे नहीं है ना, एलिगेशन हो गए ये तो।
फालतू के एलिगेशन लगाए जा रहे हो यार आप इंडिया के ऊपर, आपको नहीं पसंद आपको। और बीच बीच में भाई वो वो कौन थे वो जो सेल्फिश cricket कहने वाले थे, वो जो प्रो, प्रोफेसर साहब, हाँ तो भाई प्रोफेसर साहब जो थे वो भाई अच्छा ओ हाँ और वो
हफीज। हफीज। टीम के डायरेक्टर बन गए, वो बन गए वहां पे पाकिस्तान के, उनको ये सब फालतूगिरी कर करके इनको फायदा हो गया।
मतलब ये अच्छा आपका प्लान ये था, तो मतलब ये जो आप ट्वीट डाले जा रहे थे कि भाई जो विराट कोहली है वो सेल्फिश इनिंग खेल रहे हैं, सेल्फिश इनिंग खेल रहे हैं जस्ट because उन्हें अपने 50-100 कंप्लीट करने हैं, तो इस वजह से वो सेल्फिश खेले जा रहे हैं। लेकिन भाई माइकल
भाई पचास क्या बंदा, वो इक्यावन कर लेंगे, बावन कर लेंगे, तिरपन कर लेंगे, अभी खत्म थोड़ी हुआ है करियर।
हाँ भाई, और मतलब 80 तो उनकी हो ही चुकी है, 80 से अब अब नेक्स्ट टारगेट 100 है। और यार अब जैसे जिस तरीके से उनके पास क्वेश्चन है, ऊपर देखो तो आप उनके पास शुभमन गिल और रोहित शर्मा है, नीचे देखो तो उनके पास श्रेयस अय्यर है, केएल राहुल है, सब फॉर्म में चल रहे हैं। तो उनका ये रोल डिफाइंड है कि आपको सिंगल सिंगल खेलते रहना है और एंड तक गेम को लेके जाना है, ताकि एक एंड पे लगे कि भाई विराट कोहली है। और हाँ
भाई सेल, सेल्फिश क्या होता है भाई, हफीज भाई को जाके समझाओ, जब आप नेपाल को जाके तोड़ते हो, है ना, जब आप अफगानिस्तान के आगे रन बनाते हो, जब आप जिम्बाब्वे कहलाते हो, तब आप जाके सेल्फिश कहलाते हो, क्योंकि मोहम्मद आमिर इन्हीं के ही हैं, वो बोल चुके हैं भाई ये अगर विराट कोहली भी ऐसे छोटी छोटी टीमों के आगे खेलने लग जाए ना, अभी तक तो इसके पचास का सौ ODIs के अंदर सेंचुरियां हो जाती, क्योंकि वो ऐसे टीमों के ऊपर जो हमारे सीनियर प्लेयर है वो तो खेलते ही नहीं है।
हाँ बिल्कुल। <laughs> अच्छा जी बताओ यार, बिल्कुल हो जाती।
और यहाँ पे Pakistan और Pakistan फुल ब्लोन एकदम पूरी टीम लेके जाते हैं, हमारे ऑपोजिशन आ चुकी है, अब हमारे रिकॉर्ड बनेंगे, अब हम नंबर वन बनेंगे।
हाँ हम लोग कह रहे हैं रेस्ट। हाँ। तो भाई इसी तरीके से आपने रिकॉर्ड बनाए, इसी तरीके से आप नंबर वन पहुंचे। और ये तो भाई जो बाबर को नंबर वन से हटा दिया उस पर भी बवाल कर रहे थे कि भाई नहीं नहीं वहां पे तो बनता ही नहीं था जी शुभमन गिल का आना, वहां पे तो बाबर ही रहना चाहिए था यार।
हाँ, अजीब सी बात है, मतलब कि पाकिस्तान के कई, मैं ऐसा नहीं है कि सारे पाकिस्तानियों को एक ही चीज बोल रहा हूँ, बहुत सारे पाकिस्तानी ये भी लिख रहे हैं नीचे वहां पे, जो जिस तरीके से मतलब अलग अलग ट्विटर पे जो है ना बड़े लोग जो है पोस्ट कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, वहां पर लोग लिख रहे थे कि भाई मान जाओ ना यार कि तुम हमारी टीम जो थी वो अच्छी नहीं थी, यानी कि पाकिस्तान की टीम, कि मान जाओ भाई अच्छी टीम नहीं थी, अच्छी cricket नहीं खेल के आए इसीलिए बाहर हो गए।
बाबर हम्म हाँ। हाँ।
इंडिया बढ़िया खेल रही है, विराट बढ़िया कर रहे हैं, शमी बढ़िया कर रहे हैं, बुमराह बढ़िया कर रहे हैं, रोहित बढ़िया कर रहे हैं, सब बढ़िया कर रहे हैं टीम के अंदर।
जी
कोई एक ऐसा बंदा है ही नहीं जिसको पिन पॉइंट करके बोल सको कि ये बंदा शार्दुल ठाकुर की तरह खेल रहा है, मतलब अच्छा नहीं खेल रहा, मतलब
मतलब बिल्कुल <laughs> शार्दुल ठाकुर भी मतलब ठीक ही खेल जाते हैं अगर खेलते तो। अगर आप देख, हाँ लकी है, लॉर्ड है भाई, वो बिल्कुल इतने बढ़िया बंदे हैं।
लकी तो है।
पर वहां पे भाई माइकल वॉन जो थे, जो पहले भी मोहम्मद हफीज के साथ जिनकी ट्विटर बैटल चल रही थी, माइकल वॉन ने भी ना थोड़ी सी सुर्री कर दी है अंदर।
क्या क्या कर दी?
सुर, सुर्री होती है ना पटाखे में होती है सुर्री, तो वो, वो सुर्री जो थी उसने हाँ
सूर्य पटाखे में होती है। अच्छा, आग लगा दी उसके अंदर के, हल्की सी करी, आग लगा ठा करके फटी।
हाँ वो ठा करके जो फाड़ने के लिए उन्होंने एक ट्वीट डाल दिया है कि भाई अनदर सेल्फिश इनिंग्स <laughs> बाय virat kohli और साथ में मोहम्मद हफीज को,
हाँ सही बात है। नहीं नहीं, माइक, माइकल वॉन तो virat kohli नहीं कहते होंगे, ये तो हफीज कहते हैं।
हाँ मतलब वो पढ़ेंगे तो हफीज भाई ऐसे ही ना virat kohli के बारे में मैं मेरे को टैग कर रखा है यार अल्लाह, अब तो मैं बन भी गया हूँ डायरेक्टर।
<laughs> virat kohli.
लेकिन वहां पे भाई वहां वहाब रियाज जो है वो चीफ सेलेक्टर बन गए हैं।
क्या वो पहले ये भी सोचा होगा माइकल वॉन तो पहले तो बहुत उल्टी सीधी बोलता था, ये इंडिया के फेवर में कैसे बोलने लग गया
हाँ हाँ बता यार, ऐसा इंडिया जीत रही है तो अब ऐसे कैसे हो सकता है। तो भाई यहाँ पर पाकिस्तान जो है वो कुल मिला के troll हो रहा है और उनसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा है, जेलस मतलब इतनी जेलसी हो पा रही है। तो आप लोग बताओ यार, ये इनको जेलसी जो है इनकी कम करने के लिए क्या किया जाए? कोई दवा है, कोई इलाज है इनका, कैसे हुआ जाए ये कम?
भाई? पता नहीं भाई मेरे को, मैं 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 क्या बताऊं भाई, मेरे को थोड़ी पता है, आप लोग को पता तो आप बता दो भाई।
<laughs> मेरे को भी नहीं पता, आप लोग बताइए कमेंट में। और फटाफट स्विच को जो है वो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब हर जगह पे हम अवेलेबल हैं जी। और इतनी बढ़िया बढ़िया वीडियो जो है हम आपके लिए लाते रहेंगे। मेरा नाम है prashant kapoor और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं हूं abhishek manchanda, स्विच।